जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। ये एक्टरों के तौर पर सबसे कठिन चीज़ जो किसी के लिए एक्सेप्ट करना होता है वो ये होता है कि उसका दौर अब ख़त्म हो चुका है। और ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स हम देख चुके हैं, जैसे कि राजेश खन्ना को ले लीजिए, विनोद खन्ना को ले लीजिए, और एक हद तक कहें तो आज की डेट में Govinda को भी ले लीजिए। मतलब जब आपका दौर अब ख़त्म हो चुका है, जो चीज़ें आपकी पसंद की जाती थी वो पुरानी हो चुकी हैं, और फिर भी आप उनको घुमा फिरा कर अलग अलग तरीके से वही चीज़ पेश करने की कोशिश करो तो उसको कोई एक्सेप्ट नहीं करता, बल्कि लोग उसकी हंसी उड़ाने से भी नहीं चूकते। और ऐसा ही कुछ अभी Govinda के साथ भी हो रहा है। Govinda जो कि आजकल एक्टिंग से दूर हो चुके हैं, कहीं ना कहीं उनको शायद काम भी नहीं मिल रहा है, अलग अलग मौक़ों पर वो अपने भांजे के प्रति अपनी भड़ास निकालते हुए देखे जा सकते हैं। खैर वो उनका पर्सनल मैटर है, लेकिन अभी जो उनका एक नया गाना रिलीज़ हुआ है जिसको लेकर वो इस समय सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रोल हो रहे हैं, वो एक बड़ा कारण बन गया है उनकी जगह हसाई का। दरअसल उस गाने में उन्होंने सब कुछ किया है बेसिकली, और जो भी कुछ उन्होंने किया है वो काफ़ी बुरा किया है या फिर पुराना किया है। ये दो ही तरीके की चीज़ें करी हैं और पब्लिक सीधे तौर पर उनको यही याद दिला रही है कि भैया ये एटीज़ नहीं है, नाइन्टीज़ नहीं है, ये हम 2022 में बैठे हुए हैं और आप किस प्रकार का कंटेंट लेकर सामने आ रहे हो जबकि हम ओटीटी के ज़माने में। तो ज़रा समझते हैं ये पूरी क्या बात है और पब्लिक कैसे क्या ट्रोल करके रिएक्शन दे रही है, उसकी तरफ भी नजर डालेंगे। पिछले कई सालों से बड़े पर्दे से गायब चल रहे बॉलीवुड एक्टर Govinda आजकल अपने यूट्यूब चैनल पर काफ़ी एक्टिव हैं, जहां एक टाइम पर अपने डांस से लोगों को दीवाना करने वाले Govinda अब अपने सिंगिंग टैलेंट को आजमाने में लगे हैं। हाल ही में उन्होंने अपना सॉन्ग हेलो रिलीज़ किया है, लेकिन उनकी गायकी फैंस को रास नहीं आई। यूजर्स एक्टर की गायकी का खूब मजाक बना रहे हैं। Govinda का दूसरा म्यूजिक वीडियो रिलीज हो चुका है जिसका नाम हेलो है। इस गाने को भी Govinda ने खुद ही गाया है और वीडियो में वो शानदार परफॉर्म करते हुए भी नजर आ रहे हैं। इस गाने को Govinda ने आवाज़ ही नहीं बल्कि उसके लिरिक्स भी उन्होंने खुद ही लिखे हैं। मतलब ऐसा लग रहा है कि वो राम रहीम टाइप का कुछ यहाँ पर कैरेक्टर हो रहा है। जहाँ उनके गाने को सुनकर उनके फैंस खुश हो रहे हैं, तो वहीं ट्रोलर्स उनकी गायकी को नापसंद करते हुए खूब उनकी खिंचाई कर रहे हैं। दरअसल Govinda ने अपने गाने के रिलीज़ की जानकारी इंस्टा पर दी थी और उनके पोस्ट पर लोगों ने comment करते हुए लिखा था कि आपके लिए गाना बनाने से बेहतर है कि आप वेब सीरीज़ बनाएं। यूजर्स का कहना है कि Govinda अपना ट्रैक भूल चुके हैं और वो धीरे धीरे गायब होने की कगार पर पहुंच भी चुके हैं। वहाँ कई सारे यूजर्स ये भी लिख रहे हैं कि बहुत अजीब लग रहा है कि आपको ये सब देखकर कि आप खुद अपना मजाक बनवा रहे हैं। दरअसल Govinda hello गाने की शुरुआत में अपने स्टाइल में डांस करते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा उन्होंने मज़ेदार वाइट कलर का सूट पहन रखा है। इसके बाद वो निशा के साथ ताल से ताल मिलाते हुए नजर आते हैं। इस गाने को Govinda ने रोहित राज सिन्हा के साथ मिलकर बनाया है। वो गाने में पियानो भी प्ले करते नजर आ रहे हैं। इससे पहले उन्होंने चश्मा चढ़ाकर और टिप टिप बरसा पानी पर भी गाना रिलीज़ किया था। उन गानों पर भी फैंस के मिक्स्ड रिएक्शंस ही सामने आए थे। अब ज़रा देख लेते हैं Twitter पर किस तरह के रिएक्शंस इनके इन गानों को लेकर सामने आ रहे हैं। तो शाहिद अमजद लिखते हैं, Govinda सर नाइन्टीज़ से बाहर आ जाओ प्लीज़। इसके साथ ही आकाश ने लिखा है कि the world has moved to 2022 but Govinda is still in his nineties. Randhir Dutt ने लिखा है कि न्यू मीम का सामान मिल गया, लोग चुटकुले ढूंढ रहे हैं। माइंड फ्लेयर ने लिखा है कि बंद करो बंद करो, खुले में हगना बंद करो। भास्कर विशाल लिखते हैं कि एक ज़माने का मेगास्टार को टिके रहने के लिए ऐसे थर्ड क्लास म्यूजिक वीडियो बनाना पड़ रहे हैं। It proves nothing is permanent.
इसके ऊपर शेखर सैनी भी हंसते हुए नजर आ रहे हैं। राजेश शर्मा लिखते हैं कि अब आपको कोई सिंगर भी नहीं मिल रहा है क्या, सब कुछ करने की कोशिश करोगे तो फ्लॉप होना ही है। इसके आगे एक ने पूछा भैया चाय के कब बुला रहे हो। इसका शायन इद्रिसी लिखते हैं कि बहुत ही वाहियात सॉन्ग्स निकाल रहे हो सर, बहुत ही वाहियात, मगर फिर भी आपको सपोर्ट कर रहा हूँ जस्ट because आपका इतना अच्छा हो जाए आप फिर बॉलीवुड में आ जाओ। भाई उम्मीद पर दुनिया कायम है। उम्मीद लिखते हैं क्या हो गया भाई, ऐसी क्या आन पड़ी ज़बरदस्ती के गाने। जैन लिखते हैं कि what's wrong with the super talented actor, flow with time sir, please don't stuck in nineties. Mahendra लिखते हैं कि आखिर ऐसा इस तरह का सॉन्ग और वीडियोस के आइडिया आपको देता कौन है। अविश लिखते हैं कि instead of these cheap songs why don't you start something with comedy TV serials, retain your persona among us. अगले tweet में अगले comment में लिखा हुआ है, घोष लिखते हैं कि these antics wouldn't work in the era of script and OTT. Some of the movies that worked in 90s may turn flop release if released today. Sad but true. Grandfather and granddaughter. इसके आगे वरुण लिखते हैं कि I hope you know this is 2022 not 1990। तो इस तरह के जो कमेंट्स हैं वो इनकी गानों के ऊपर निकल कर अब सामने आ रहे हैं और पब्लिक जो है अपना रिएक्शन भी इसी तरीके से दे रही है और कहीं ना कहीं Govinda को याद दिलाने की कोशिश की जा रही है कि भैया समय के साथ चलने की कोशिश करो, समय अब आगे बढ़ चुका है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।